नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Gaurav Junction में। दोस्तों, आप लोग जानते ही हैं अभी तक आप लोगों को AITT का जो सर्टिफिकेट था 111 का, उसकी शक्ल देखने को नहीं मिली। हालांकि जो पुराने पोर्टल से जिन्होंने एग्ज़ाम दिया था, जिसके बेसिस पे दिया था, उन बच्चों का सबका सर्टिफिकेट आ गया है, लेकिन कुछ बच्चों के उसमें भी कुछ इश्यूज़ थे, बट वो धीरे धीरे करके रिजॉल्व हो चुके हैं। अब यहाँ पर बात जो चल रही है वो ये चल रही है कि सर अगर AITT का सर्टिफिकेट नहीं आता, चाहे कितना भी पीरियड हो जाए, वैसे ऐसा तो नहीं होगा, सर्टिफिकेट ज़रूर आएगा, लेकिन कितना भी पीरियड हो जाए क्या हम किसी नौकरी के लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे? देखो भाई, ऐसा नहीं है, आप लोगों को आप लोगों की मार्कशीट मिल गई है। तो जिन बच्चों के पास जिनकी मार्कशीट आ गई है AITT 111 की, मैं यहाँ पर पुराने वालों की बात नहीं कर रहा, जिन्होंने AITT 111 के बेस पे एग्ज़ाम दिया था उसकी बात कर रहा हूँ, IBM portal की, तो वह बच्चे मार्कशीट के बेस पे अप्लाई कर सकते हैं। बहुत बच्चों को परेशान थी, थी, हो रही थी कि सर जी क्या करें, समझ नहीं आ रहा। तो भाई आप लोगों की मार्कशीट ही आप लोगों की हर जगह पे काम आएगी। I hope कि इस क्वेश्चन का जवाब आप लोगों को मिल गया। अब यह सवाल आप लोगों को जो है नहीं पूछना है। और रही बात सर्टिफिकेट कब तक आएगा, तो भैया कोई भी अपडेट अभी तक नहीं है। सर्टिफिकेट जैसी आएगा मैं प्रॉमिस करता हूँ कि आप लोगों को जानकारी ज़रूर दूंगा। लेकिन अभी AITT certificate के लिए आपको वेट करना पड़ेगा। लेकिन अभी बस इतना बता दूं कि जो जो वैकेंसी आती है अप्रेंटिसशिप के बेस की, जिसमें आप लोगों का जो है AITT की डिटेल्स मांगी जाती है, तो आप लोग मार्कशीट के बेस पे अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि सर्टिफिकेट अपलोड करने के लिए किसी को नहीं बोलता। इनकेस सर्टिफिकेट अपलोड करने के लिए बोला भी जाता है तो आप मार्कशीट के बेस पे आगे बढ़ सकते हैं। ठीक है, I hope कि अब आप लोगों को इस चीज़ से रिलेटेड परेशानी नहीं होगी। Thank you, धन्यवाद।